और शायद एक क्वेश्चन मुझे ये वाला one zero five, one zero five मैंने बोला था साथ में करेंगे, याद है? हाफ मंथ था, हाफ मंथ। देखिए एक बार, जिन लोगों को होमवर्क दिया था, जिन्होंने बनाया है वो कॉपी दिखाएँगे तो फिर मैं उसको कहाँ कहाँ गलती है, कोई डाउट्स आया तो डिस्कस करूँगा। और सर जो कॉपी लेकर नहीं आए, मैं मान के चल रहा हूँ होमवर्क नहीं किया या उनसे बन चुका होगा। अच्छा बनाया, चलो तो वो हम डिस्कस कर लें। वन ज़ीरो फाइव एक बार पढ़े। तो पहला क्वेश्चन है क्लास का, आज करीब करीब पाँच छः क्वेश्चन हो गए, क्लास ओवर हो जाएगी, कुछ है नहीं, खत्म हो जाएगा वर्किंग का। फॉलोइंग डिटेल्स दे रखा है कंपनी का और आपको सेल्स और मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट दे रखा है। सेल्स, मटेरियल, वेजेस, ओवरहेड कब से कब तक का दे रखा है? April to September. Credit term क्या बोल रहा है? सबसे पहले ना यार ये पढ़ लिया करो कब से कब तक बनाना है, तो क्लियरिटी आ जाती है। फोर मंथ कहाँ से? जून से। तो जून से सितंबर, अप्रैल मई का क्यों दिया होगा समझ में आ गया। बोल रहा है ट्वेंटी परसेंट सेल्स होता है कैश बेसिस पे, fifty percent credit sales collected होता है कब? अगले महीने। और बैलेंस, बैलेंस मतलब थर्टी परसेंट कब आता है? उसके बाद वाले मंथ में। Credit allowed by supply two month, मतलब जो मटेरियल परचेस कर रहा है उसको टू टू मंथ का ले लेना, ये बड़ा सिंपल है, ठीक है। मटेरियल का साफ साफ दिया हुआ। Delay in payment of wages half month, जून में कितना आएगा जरा बताना, वेजेस का जून में कितना आएगा, जून में पेमेंट कितना आएगा वेजेस, जून का आधा और कब का आधा, ऊपर का आधा, इसका पंद्रह दिन का यहाँ जाएगा। बात समझ में आ रही है ना, हाफ मंथ का मतलब, ठीक है। मतलब कितना आ रहा है वन सिक्सटी टू। अब ये मत बोलना कि जुलाई का वन सिक्सटी फाइव आएगा, हाँ वन सिक्सटी फाइव ही तो आएगा, मैं वही तो बोल रहा हूँ। इंटरेस्ट ऑन बारह परसेंट डिबेंचर कितने का है? पाँच लाख। आप yearly in June and December, ठीक है। बारह लाख का पाँच लाख का कितना हो जाएगा? बारह लाख, बारह परसेंट मतलब साठ हजार, तो कितना जाएगा? तीस हजार बस। डिविडेंड पच्चीस हजार कब पेमेंट करने का सोच रहे हो? नहीं, रिसीव होने वाला है डिविडेंड कब होने वाला है भाई? जून में। नई मशीनरी खरीदने का सोच रहे हो, कितना रुपए? चार लाख। तो क्या चार लाख जून में जाएगा? नहीं, पढ़ो अच्छे से।
कितनी इंस्टॉलमेंट? बीस। चार लाख बाई बीस करो, बीस हजार। बीस हजार कौन कौन से मंथ से जाएगा? अगस्त, सितंबर, ठीक है। एडवांस इनकम टैक्स पेड करने वाले हो कब? अगस्त में, पंद्रह हजार। ये इंपॉर्टेंट है। Cash balance on first June 2014 is expected to be 45,000 and the company wants to keep it at the end of every month around this figure. Around का मतलब समझते आसपास। The excess cash multiple of rupees thousand, multiple of thousand rupees मतलब समझते हो? सेवन हंड्रेड को हम वन थाउजेंड मानेंगे, वन थाउजेंड, सेवनटीन हंड्रेड को दो हजार, थाउजेंड के मल्टीपल में करना, मतलब थाउजेंड में राउंडेड ऑफ करना कह रहा। बारह सौ को बोलो वन थाउजेंड, राउंडेड ऑफ करना आता है ना यार, ठीक है। फिफ्टी सेवन हंड्रेड, चलो, अब कुछ भी मत बोलना सर फिफ्टी फाइव हंड्रेड होगा तो क्या होगा, तो इन सब बातों में कुछ रखा नहीं है, आगे चलते हैं। और क्या बोल रहा है, जो एक्सेस कैश होगा उसको हम कहाँ लिखते हैं, एफडी बना देंगे, फिक्स डिपॉजिट, मतलब वही इन्वेस्टमेंट वाला एक क्वेश्चन किया ना हमने। You are required to monthly cash budget on the basis of above information for four month beginning from June. Question बना रहे हैं हम लोग, बेहतरीन। हाँ चल जाएगा भाई, अगर आप इतने एक्सपर्ट हो चुके हो तो उसमें बना सकते हो बिल्कुल, अगर आपको समझ में आ गया तो बिल्कुल बना सकते हो। सत्तर परसेंट, तीस परसेंट, दस परसेंट ऐसा कुछ है शायद, है ना। कितने मंथ का बनाना? चार, मतलब चार और एक पाँच महीने, मतलब छः कॉलम आएगा, अच्छा आएगा। आप मुझ पे क्यों ध्यान? कैश बजट जून।
Opening forty five thousand. Working note बना रहे हो ना आप लोग? ठीक, मेरा बन रहा है, मान के चलूँ। हाँ, उसके बाद वाले मंथ में, सही बोल रहे हो आप। हाँ, नेक्स्ट मंथ के बाद वाला मंथ। Three forty eight, three forty eight नहीं है। अच्छा, कैश सेल्स भी ले लिया है क्या साथ में? अच्छा मुझे बताओ, फिफ्टी परसेंट कलेक्टेड कब हो रहा? वन मंथ, मतलब मई का जून में ना चार लाख पचास हजार का दो पच्चीस वो हो गया, और थर्टी परसेंट सेकेंड मंथ मतलब सीधा चार लाख बीस हजार का थर्टी परसेंट।
थर्टी नहीं सर।
टोटल का आपको थर्टी लेना पड़ेगा, क्रेडिट का फिफ्टी ले लो, अलग बात।
हाँ क्रेडिट
तो आंसर कितना आ रहा है? One lakh twenty six thousand.
Three forty eight.
एक का है वो एक एक शब्द को हम सही मान रहे हैं। Twenty percent sales are on cash, twenty मतलब जून का ट्वेंटी परसेंट कैश एक लाख, उन्होंने सबसे पहले एक लाख ले लिया, ठीक है। अब बोल रहा fifty percent on credit sales are collected next month, तो क्रेडिट सेल्स कितना है?
चार लाख।
मतलब यहाँ अप्रैल वाला जून में कितना आएगा, सोच समझ के बोलना। अप्रैल वाला जून में मिलेगा ना यार पैसा, कितना? जो जो शब्द लिखे उसको पढ़ के एक बार, जो शब्द लिखे उसको पढ़ ले के एक बार। चार लाख बीस हजार टोटल सेल्स है, इसका अस्सी परसेंट क्या हो जाएगा? क्रेडिट सेल्स, मानते हो? यही शब्द लिखा है ना यार। और उसका fifty percent next month and balance in the following month.
इसका कितना? फिफ्टी परसेंट कब मिलेगा? इस चार लाख बीस हजार का, का ये हो गया क्रेडिट सेल्स, और इसका फिफ्टी परसेंट कब मिलेगा यहाँ, और बचा हुआ तो बचा हुआ देख लो उतना ही आएगा बचा हुआ। चार लाख बीस हजार का अस्सी परसेंट इंटू फिफ्टी परसेंट मतलब one lakh sixty eight thousand. शब्द यही लिखे हुए, ठीक है। अच्छा दूसरा और कर लूं, अब इसका फिफ्टी परसेंट इसका नहीं मिलेगा, चार लाख पचास हजार का अस्सी परसेंट का फिफ्टी परसेंट एक अस्सी, टोटल कितना हो रहा है? एक lakh plus one lakh sixty eight thousand plus one lakh eighty thousand, तो ये आ रहा four lakh forty eight thousand. आपका किस हिसाब से आया? अब आओ सीरियस नहीं होता,
मैच हो रहा।
बस लास्ट में कहाँ गड़बड़ हो गया, यहाँ शब्द क्रेडिट सेल्स लिखा, सर काटना पड़ेगा तो कोई बात नहीं, सीखने को मिला ना यार। ये क्वेश्चन आपसे जिंदगी में कभी गलत नहीं होगा, <laughs> इतना मैं बोल सकता हूँ। मैं रुका हुआ हूँ आपके लिए। कितना? आप आगे बढ़ो। चलो यहाँ तक काम हो चुका। अभी कुछ और, अ, पैसा आ रहा है कि कहीं से कहीं कुछ डिविडेंड आ रहा है? डिविडेंड कितना? ठीक है, और कुछ नहीं है इसमें? एक बार देख लो यार कुछ है क्या, क्योंकि हो सकता उनका हो चुका हो सकता आपसे गलती करवा दी। <laughs> चलो विश्वास पे लिखा टोटल पाँच लाख।
पेमेंट क्रेडिटर का तो स्ट्रेट फॉरवर्ड है, इसमें तो पेमेंट टू क्रेडिटर सीधा सीधा जाए। मतलब क्या बोला है क्रेडिटर्स का? पिछले महीने का, दो महीने का दिया है, मतलब मटेरियल ही परचेस किया होगा, तो यहाँ से स्टार्ट कर देते हैं। दो लाख, दो दस, दो साठ, दो लाख, दो लाख दस हजार, दो लाख साठ हजार। क्रेडिटर्स के अलावा और बोलो। वेजेस आप मन समझ रहे हो ना बेटे? One sixty two five hundred, one lakh sixty five था, वन लाख सिक्सटी, वन सिक्सटी। और जनरली क्या होता है, वेजेस में पर डे भी दिया जाता है पंद्रह पंद्रह दिन में, तो जो पंद्रह दिन का पेमेंट है वो सोलह तारीख को मिलेगा, और ये जो पंद्रह दिन का वो अगले महीने मिलेगा। तो इसमें ये पंद्रह दिन का तो पेमेंट हुआ, पिछले पंद्रह दिन का यहाँ पेमेंट हुआ होगा। इन्वेस्टमेंट उसको मतलब उसको राउंड ऑफ करेंगे ऐसा बोला है। हाँ पहले बन गया, बढ़ो आगे।
गए सर आखिरी में तो।
इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर कितना है बेटे जून में?
कितना? सिर्फ जून में? ओवरहेड भी बता ही दो। चालीस हजार, thirty eight thousand, thirty seven five hundred. और कुछ है क्या भाई? मशीन जुलाई कहाँ है? ट्वेंटी थाउजेंड ट्वेंटी। इसके अलावा यहाँ ना बस टोटल मान लेते हैं इसका। Eighty five five hundred, five. अब हमको बैलेंस कितना रखना है? फोर्टी फाइव। और जो एक्सेस है उसका क्या करना है हमको? Fix deposit. अब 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 सुनना, अगर मैं एटी फाइव फाइव हंड्रेड में से माइनस कर दूं, कितना बैलेंस रखना? फोर्टी फाइव। कितना बच रहा है? फाइव हंड्रेड। पर क्वेश्चन में लिखा चालीस हज़ार पाँच सौ, तो आप इन्वेस्टमेंट नहीं कर, या तो चालीस हज़ार कर दूं या तो फोर्टी वन थाउजेंड। अब डिसाइड आपको करना। अगर मैं चालीस हज़ार इन्वेस्टमेंट कर फोर्टी वन करता हूँ, अगर मैं यहाँ माइनस करता हूँ फोर्टी वन, तो कितना बचता है?
कैश बैलेंस फोर्टी, जबकि यार वो फोर्टी फाइव से कम हो गया और चल जाएगा, अराउंड का मतलब वही होता है। लेकिन आईसीएआई ने इसमें जो सॉल्व कर रखा है कि यार मिनिमम फोर्टी फाइव थाउजेंड हमको रखना ही, ठीक है, बात समझ रहे हैं। It means अगर मैं कहूँ यहाँ मैं फोर्टी फाइव थाउजेंड माइनस करता हूँ, फोर्टी फाइव तो रखना है, तो कितना होता है चालीस पाँच सौ, पर चालीस पाँच सौ इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते, तो कम ही करना पड़ेगा, जितना इन्वेस्टमेंट नहीं उससे कम, तो कितना चालीस, तो बैलेंस बचेगा forty five five hundred. Rounded off thousand में बोला इसलिए मैंने ये क्लियर, कैसे समझाऊं? हाँ बोलो। यहाँ गए forty five thousand five hundred, five, ठीक है, माइनस करने पे नाइन्टी थाउजेंड। हमको कितना रखना है फोर्टी, इसमें से पैंतालीस हज़ार माइनस करो, फोर्टी फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड का इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं मैक्स, उससे कम ही करेंगे। फोर्टी फाइव थाउजेंड क्या कितना बचा फोर्टी फाइव फाइव हंड्रेड, और यहाँ जाएगा forty five five hundred, five five forty nine five hundred, fifty. हमको कितना रखना forty five thousand, seven thousand का इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ये तो rounded off five lakh seventy nine thousand कितना, और हमको फोर्टी फाइव थाउजेंड तो रखना है, कितना बच रहा है मतलब थ्री थाउजेंड। नहीं, इधर फोर्टी फाइव से कम नहीं होना चाहिए। अगर मैं अपने हिसाब से बोलूं तो अराउंड का मतलब यार कम भी कर सकते हो, पर इंस्टीट्यूट ने नहीं किया ना ऐसा। तो मुझे यहाँ कितना आएगा तीन हज़ार, नहीं तीन हज़ार सात सौ करें तीन हज़ार, तो इस क्वेश्चन में दो खास बात थी देखा जाए, एक वो क्रेडिट सेल्स वाला और दूसरा ये वाला, ठीक। रेसिडुअल काम करने फंड फ्लो स्टेटमेंट का क्वेश्चन डाल दिया था मैंने उस समय, चलो बच्चों को पढ़ाऊँगा, फंड फ्लो स्टेटमेंट है ही नहीं। बाउमल्स कैश मैनेजमेंट, इसका अब आया तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही आएगा। पहले चार नंबर पाँच नंबर का दे देता था, हालाँकि बनता नहीं है चार पाँच नंबर का, अब आएगा तो मल्टी और आएगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। एम से <laughs> मल्टी, पता है दिक्कत क्या हो गई हम लोगों के साथ, अब यार मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन डाला ना तो एक बहुत बड़ा भी क्वेश्चन है ना, वो भी करवाना पड़ेगा, समझाना तो पड़ेगा ही, क्योंकि उसका उठाकर डाल देगा ना तो दिक्कत बन जाएगी, इसलिए अब ज़्यादा टेंशन हो गई। और सर जो ऊपर ऊपर से पढ़े भगवान ही जाने, <laughs> ये पढ़े, एग्जाम्पल से समझाता हूँ सर, ये आता है हमको, मैं जानता हूँ आपको आता है, पर फिर भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। मैं बिजनेस कर रहा हूँ, साल भर में मुझे कैश तो लगता होगा, सर कितना लगता होगा साल भर में? अब बिजनेस कैश की मैं बात करूँ, पैसा, ऐसा नहीं ऑनलाइन ट्रांसफर ट्रांसफर नहीं, कैश। सर आप इनकम टैक्स के हिसाब से तो बीस हज़ार से ज़्यादा का वो सब कहानी किससे मुझे नहीं चाहिए। आपके करंट अकाउंट पे इंटरेस्ट मिलता है कि नहीं? नहीं, सेविंग्स बिजनेस की तो हम बात करेंगे तो हम करंट अकाउंट ही करेंगे, और हमको करंट अकाउंट में ही पैसा रखना है। तो अगर हम करंट अकाउंट में रखें चाहे घर में कैश रखें, एक ही बात है, इंटरेस्ट तो मिलना नहीं है उसका। तो सर कितना आपको रखना पड़ेगा साल भर मेरे पास? तो मैंने एनुअल कैश रिक्वायरमेंट साल भर का, एनुअल कैश रिक्वायरमेंट या कैश डिसबर्समेंट ऐसा भी लिख सकते हो, ऐसे लिखना, रिक्वायरमेंट लिखते हो सर, इसकी आदत है। और साल भर में मुझे लगता है मान लो बारह लाख।
ठीक है। अब एक ये है यार कि पूरा बारह लाख रुपए लेकर आऊं और घर में रख दूं तिजोरी, या फिर अपने करंट अकाउंट में रखूं पूरा बारह लाख, जबकि पूरे साल भर में अब भी नहीं लगने वाला, धीरे धीरे लगता है वो कैश, हर महीने लगता होगा एक एक लाख रुपए इस तरह से। या अगर मैं पूरा की पूरा पैसा अभी रख लेता हूँ, उसके अपेक्षा मुझे और एक दिख रहा मार्केटेबल सिक्योरिटी। मार्केटेबल सिक्योरिटीज क्या होता है? कन्वर्ट हो जाता है कैश में, उस पर इंटरेस्ट मिल सकता है। लिख लो लिख लो लिख लो, इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज आठ परसेंट पर एनम। क्या करे, ऐसा करंट अकाउंट में डाल के रखे या घर में, घर में, घर में कैश रखे, ये मार्केटेबल सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करके रख दे। इसको तो सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करके रखो ना यार, कम से कम मिलेगा ना आठ परसेंट, घर में रखोगे तो क्या मिलेगा, ठीक। और जब जब भी आपको पैसों की जरूरत पड़ेगी क्या करोगे आप, बेचेंगे, और बेचेंगे तो पैसा आ जाएगा, दे देंगे। पर इसको बेचने का ट्रांजेक्शन कॉस्ट है, बेचोगे तो ट्रांजेक्शन कॉस्ट लगता है। अच्छा सर, एक होल्डिंग कॉस्ट था, एक कैरिंग कॉस्ट था, वही तो पढ़ाना पढ़ा पढ़ा रहा हूँ मैं बस। ट्रांजेक्शन कॉस्ट या fix cost per transaction, transaction cost per transaction ऐसा कितना रुपए लग रहा है, पच्चीस रुपए। क्या करूं, कितना हर बार कितना कितना पैसा बेच के एक साथ लो। देखो अगर आप ज्यादा बार ट्रांजेक्शन करोगे तो हर बार कितना मिलेगा, लगेगा पच्चीस रुपए, पच्चीस रुपए, जितनी ज्यादा बार आपको लग रहा है सर जब जब भी लगता है तब तब आप निकालो तो वो परसेंटेज में नहीं, हर बार आपको पच्चीस रुपए लगना है। आप जितनी बार सर डेली निकाले तो मजा आ जाएगा, ठीक है आप डेली निकालो तो डेली पच्चीस पच्चीस रुपए खर्च करो। और अगर सारा पैसा एक साथ निकालोगे तो एक ही बार पच्चीस आएगा, पर प्रॉब्लम क्या है मालूम है, इंटरेस्ट का लॉस हो जाएगा। सारा पैसा आज ही निकाल कर रख लो, इंटरेस्ट का लॉस होगा। कुछ ऐसा करे जिसमें कैरिंग कॉस्ट और होल्डिंग कॉस्ट, होल्डिंग कॉस्ट क्या बोलना चाहता हूँ मैं, बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशन में नहीं, सीधी सीधी बात। ये आपको कौन सा दिख रहा है, होल्डिंग कॉस्ट है ना यार, या कैरिंग कॉस्ट जो बोल दो। और ये क्या हो गया, ऑर्डरिंग कॉस्ट। तो क्या कितना बैलेंस हर बार निकाल के लाए, कितना पैसा हर बार निकाल कर लाए कि हमारा ऑप्टिमम या हमारा मैक्सिमम प्रॉफिट हो, उसको बोलते हैं ऑप्टिमम कैश बैलेंस, हम कितना रखें।
Optimum cash balance question mark. और इस पे रिसर्च किया जे बाउमोल्स मॉडल। ये भाई साहब आए, उन्होंने एक टेक्निक बताया, उन्होंने कहा हम बता रहे एक फॉर्मूला, लिख लो फॉर्मूला, पता नहीं याद रहेगा। ऑप्टिमम कैश बैलेंस या ऑप्टिमम इज इक्वल, पहले लगाया उन्होंने स्क्वायर रूट और फिर पहले लिखा टू और फिर फॉर्मूला लिखूं क्या? अब उसका वाला बुक वाला फॉर्मूला लिखूं क्या? हाँ सर बुक वाला ही लिखूं ना। उन्होंने कहा two U P divided by S, ये है सर, हम two A O divided by C लिख सकते हो भैया। मेन है कि हमको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, आंसर ही तो पूछेगा। सर you का मतलब क्या, पी का मतलब क्या, मत पूछना मुझसे। यू का मतलब क्या होगा, द यूजेस बारह लाख। पी का मतलब क्या होगा बताओ जल्दी से, पच्चीस रुपया, ठीक। और एस का मतलब क्या होगा, आठ परसेंट, एक रुपए पर एनम लेना है आपको। आठ परसेंट को पॉइंट जीरो एट या फिर एक रुपया का, एक रुपया इन्वेस्ट करने पे साल भर में क्या इंटरेस्ट मिलेगा बताओगे? पॉइंट जीरो एट, वो बता। खैर आप निकाल लो, इतने सब कहानी की जरूरत नहीं है, फटाफट से आंसर चाहिए मुझे। तो सर टू इंटू बारह लाख इंटू पच्चीस divided by point zero eight, two seven three eight six. किसी भी हालत में स्क्वायर रूट क्यों आया तो टू क्यों लगा तो ये क्यों आया, कुछ समझाने वाला नहीं हूँ, ये सब दिक्कत सब आता है। इसलिए मैंने आपको बोला था इस टॉपिक को मैंने इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी रखा, खत्म। ठीक, कैसा लगा टॉपिक सर? एक आध क्वेश्चन करें, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी एट। एक लाख पाँच हजार रुपए पर मंथ बोला, बारह लाख साठ हजार पर ईयर बोला, पर ईयर ले लो बारह लाख साठ हजार। और पर ट्रांसफर कितना रुपए का खर्च होता है, बीस। और मार्केटेबल सिक्योरिटी का यील्ड कितना है, आठ परसेंट। ऑप्टिमम कैश बैलेंस बताना है आप, पच्चीस हजार एक सौ राउंडेड ऑफ करके। कैश बजट से तो अच्छा ही है कम से कम। <laughs> अरे भाई भूल जाओगे क्या सोच रहे? वन जीरो फोर भी कर लो। One zero four, one zero four I C A I का क्वेश्चन है ना, आप हमारे बुक का मॉड्यूल का। नहीं, नाइन्टी एट है मॉड्यूल, वन जीरो फोर तो मैंने डाल दिया, नहीं आ रहा आंसर। फोर वन, ये भाई
फोर फाइव एट।
क्वेश्चन नंबर कौन सा था? एक सौ चार का आंसर है फोर एट। आपने मंथली दिया तो उसको बारह से मल्टीप्लाई,
कर चुकी मल्टीप्लाई।
ठीक है। और इसका तो नहीं है पर बस ये इतना ही था, है ना। वाह, एक टॉपिक है। क्वेश्चन नंबर 99 स्पेशल क्वेश्चन है और डला हुआ है, तो कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें हमको सोचना पड़ेगा, 99 करना पड़ेगा हम लोगों को। क्वेश्चन नंबर 99, हाँ जी, इसमें आपको दिमाग इस टाइप का क्वेश्चन आ जाता है। टर्नओवर रेशो याद है? Debtor turnover ratio, credit sales, sales by debtors. पर डीटीआर का और एक फॉर्मूला मैंने बताया था, 360 डिवाइडेड बाय एसीपी, ऐसा कुछ बताया था ना। हालांकि ये रेशियो में करवाना चाहिए, पर कौन से कितने क्वेश्चन रेशियो में करूंगा इसको यही निपटाएंगे। The following information is available in respect of, uh, पता नहीं, on the average, on an average, on an average debtors are, मतलब पूरा फोकस नाम पढ़ने में, नहीं? तो आगे on average debtors are collected after 45 days। ठीक है भैया, डेटर से पैसे कितने दिनों में मिलेगा? 45 दिन में। और इन्वेंट्री को कितने दिन तक होल्ड करोगे? 75। और क्रेडिटर को 30 दिन। तो बता सकते हो कि पैसा कितने दिनों के लिए ब्लॉक हो रहा है? कैश साइकिल निकल सकता, बस इतना ही है।
भाई डेटर्स का पैसा 45 और कुछ है ही नहीं है, स्टॉक 45 नहीं 75 माइनस क्या कर दोगे 30, 90 डेज, 90 दिन। अब कैश टर्नओवर रेशो निकालो, ये एक दिक्कत है। कैश टर्नओवर रेशो मतलब नंबर ऑफ साइकिल्स, सीधी सी बात है। या फिर मैंने आपको बताया था ना यार, डेटर टर्नओवर रेशो का फॉर्मूला क्या, 360 डिवाइडेड बाय एसीपी, वही आपको करना फाइनली, 360 डिवाइडेड बाय 90, चार साइकिल। अगर मैं कहूँ कि बताओ कैश साइकिल कितने दिनों के लिए, 90 डेज, और कितना, कितने बार साइकिल घूमेगा, चार। बताओ कि कितना कैश मेंटेन करना पड़ेगा, तो 90 दिन का कैश मेंटेन करना पड़ेगा। मतलब टोटल आपको कितना कॉस्ट लग रहा है, 120, तो 90 दिन का कैश कितना आता है जरा बताओ, तीस, तीस ना, तीस, भाई 30 लाख आपका कैश आपको रखना पड़ेगा, आपका पैसा फंस गया है 30 लाख रुपए। या फिर 120 इंटू नब्बे डिवाइडेड बाय 360। ये मैं करवाऊंगा क्वेश्चन, तो कर ही लेते ना यार, है ना, पहले डिस्कस करोगे फिर करवाओगे, टाइम बर्बाद है हमारा। आओ कर लेते। तो कितने क्वेश्चन के, 1 2 3 4 5 का क्वेश्चन चौथा, पाँच छः बोल देना अगर बात है। आगे काम के बाद point number 1, cash cycle and cash turn. तो कैश साइकिल कितना कितना दिन था, 75, नहीं पहले कितना था, 45 प्लस 75 माइनस 30, 90 डेज। और क्या करना है आपको, number of, uh, cash turnover ratio, थ्री सिक्सटी डिवाइडेड बाय कितना? चार, चार साइकिल या फोर टाइम्स बोल सकते। दूसरे नंबर पे क्या बोला है, कितना पैसा ब्लॉक हो रहा है, मिनिमम अमाउंट ऑफ कैश, क्योंकि याद करो ऑपरेटिंग साइकिल मैंने घुमाया था, कैश लगने से कैश आने तक, तो आपका पैसा कितने दिनों के लिए, कितना रुपया ब्लॉक हो रहा है। दो तरीके हैं, जैसे चाहो वैसे निकाल लो, तो मैं सीधा 120 डिवाइडेड बाय 4 करके निकाल लूँ, चल जाएगा। यस। 30 लाख रुपए ब्लॉक हो गए। अगर आपका नंबर ऑफ डेज कम हो जाता है, नहीं नंबर ऑफ डेज कम नहीं हो जाता, स्टॉक होल्डिंग पीरियड 30 दिन से कम हो जाता है, तो सिंपल सी बात है, अगर ये 30 दिन से कम हो जाता है ये वाला, तो फाइनली इस पे फर्क पड़ेगा, तो फाइनली इस पे भी फर्क पड़ेगा, तो फाइनली इस पे भी फर्क पड़ेगा। तो बोल रहे कितना फर्क पड़ेगा बता दो, आपका कितना पैसा ब्लॉक रहेगा उस समय। पॉइंट नंबर 3, फिर से क्या कैश साइकिल निकाल ले, निकाल ही लेते ना यार। कैश साइकिल पहला तो 45 डेज है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बस वो 75 की जगह कितना 30 से कम करना है, 30 नहीं करना, 30 से कम, 45 माइनस 30 बोलो कितना, 60 डेज। कैश टर्नओवर रेशो 60 डिवाइड नहीं, ये 60 डिवाइडेड बाय 60 कितना आ गया, 6 टाइम्स। और कितना पैसा ब्लॉक हो रहा है मिनिमम, कितने रुपए है टोटल, 120 लाख डिवाइडेड बाय 6, 20 लाख। पहले कितना पैसा ब्लॉक हो रहा था 30, अभी कितना 20, एक्स्ट्रा कितना, एक्स्ट्रा 10 लाख बचा लोगे आप, और उस 10 लाख को कहीं बैंक वैंक में रखोगे तो इस पे इंटरेस्ट तो कमाओगे। क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया, 10%, ठीक, लिख लेंगे सेविंग्स 30 लाख माइनस 20 लाख इंटू 10%, बोलो कितना कमा लोगे।
अब जो भी क्वेश्चन है वो आपके दो तीन क्वेश्चन है उसमें, अ, वो चीज़ है फंड फ्लो स्टेटमेंट, ठीक है। तो फंड फ्लो स्टेटमेंट हम ब्रेक के समझा करना तो पड़ेगी, तो वो ब्रेक के बाद ख़त्म ही करना है आज किसी भी हालत में। पर उससे पहले एक क्वेश्चन हमारा छूटा था वर्किंग कैपिटल का, करना तो पड़ेगा, याद है, मैं एज्यूम कर रहा हूँ याद है, ठीक। चलो आ जाओ क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करते, इसके बाद ब्रेक ले रहे हैं, फिर हमारा काम खत्म हो जाएगा वर्किंग कैपिटल। फिर बैठ के डिसाइड करेंगे कौन से क्वेश्चन रहे बाकी रह गए, कौन सा कट करना, कौन सा हमको करना पड़ेगा। कुछ नहीं टेंशन मतलब मैं साथ में हूँ, मैं साथ में बनाने वाला हूँ। खास बात है कि हमको वर्किंग कैपिटल याद करो, ऐसा होता था स्टॉक रॉ मटेरियल का, डब्ल्यू आई पी का, फिर हाँ हाँ याद है यार, काफी दिन हो गए ना यार। समस्या सिर्फ सेल्स में है। डोमेस्टिक सेल्स का वन मंथ क्रेडिट दिया अठारह लाख, ठीक है, और एक्सपोर्ट का आठ लाख दस हजार थ्री मंथ क्रेडिट, और सेल्स के साथ क्या लिखा, बिलो डोमेस्टिक प्राइस, जो डोमेस्टिक प्राइस होगा उससे दस परसेंट कम। मटेरियल कितना, दो महीने का सप्लायर छः पचहत्तर, lag in payment of wages half month पाँच लाख चालीस हज़ार, lag in payment of manufacturing expenses सात लाख पैंसठ हज़ार, ठीक है, और एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस एक अस्सी दे रखा, selling expenses payable quarterly in advance, याद रखना प्रीपेड आएगा। इनकम टैक्स पेबल है जो देना बाकी है इनकम टैक्स, उसमें चौथा इंस्टॉलमेंट अभी भी बाकी है तो वो लाइबिलिटी में आ जाएगा। रेट ऑफ ग्रॉस प्रॉफिट, इसके नाम से डरते हो आप लोग, ये भगवान एक जीपी क्यों दिया, मैं दे, देखूँगा ही नहीं इसको, आग बंद कर लूँगा, ठीक। आगे बढ़ते, ignore W, no W I, चलो ये भी खत्म। एंड डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन को भी उड़ा दो बोल रहा। और company keep one month stock of raw material and finish goods. Stock material का स्टॉक कितने मंथ के लिए रखना है, वन मंथ। जल्दबाजी में मालूम है, मैं लिख के देता हूँ, गलती करोगे आप क्या कर दोगे, टू मंथ। देख लेना एग्जाम जब आएगा ना, मैं अभी से बता रहा हूँ, जब ऐसा लिखोगे स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल है ना, लिखोगे छः पचहत्तर, अभी लिखना नहीं है, छः पचहत्तर इंटू टू बाई ट्वेल्व कर दोगे, यही होगा। जबकि ये किसके लिए लिखा है, सप्लायर। सर कैसे कह सकते हो बेटे, मुझे मालूम है अच्छे से, यही गलती है। आगे अभी ये एक नया चक्कर दे दिया यार कि हमको दो लाख पचास हजार का कैश रखना है, पर पचहत्तर हजार रुपए हमारे पास ओवरड्राफ्ट लिमिट है। मतलब यार अपने पास ही पैसा रखा, ओ-, ओडी समझते हो ना सब लोग, तो पैसा तो हमारे पास है पचहत्तर हजार जो हमने यूटिलाइज नहीं किया, तो हमें कैश की अब कितनी जरूरत है, एक लाख दो लाख पचास हजार रखना था, पर पचहत्तर हजार ऑलरेडी हमारे पास है, तो बोलो कितना, One lakh seventy five thousand. मैं आपको क्या समझाने की कोशिश, यार बैंक के पास गया तो बैंक को हम बताएँगे ना जो हमारे पास है उसको हटा दो, उसके अलावा हमें इतने पैसों की जरूरत, और दस परसेंट मार्जिन, और आपको क्या मना करना, Working Capital कुछ नहीं है। सर एक बात, हम भूल जाए कि क्या है क्वेश्चन में, हम अपने स्टेप्स से काम करें कि यस करंट एसेट लिखेंगे प्यार से, चलो करते तो है। सर आपने बाद में करवाया है, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह बस इतनी सी है कि उस दिन आपका दिल टूट गया था, इसलिए मैं रोक दिया था क्वेश्चन को। ठीक है ना? तो क्या लिखेंगे? Working Capital. कौन सी अप्रोच? अगर टोटल बोल रहे हो तो एक मिनट में क्वेश्चन सॉल्व है, टोटल में कुछ है ही नहीं, पर करेंगे कैश कॉस्ट से, इंस्टीट्यूट ने वैसे ही। और अगर कैश कॉस्ट आ गया तो फिर तो बड़ी दिक्कत है। कैश कॉस्ट सबसे पहले करंट एसेट्स, आप भी जानते हो स्टेप मार्किंग है, नंबर मिलता है, एक एक चीज निकालने का नंबर मिलेगा। तो आप ये क्वेश्चन देख के ये मत सोचो कि यार हम बनेगा नहीं पूरा छोड़ के जाते हैं, नंबर मिलेगा ना भाई, एक आध दो नंबर कटेगा तो क्या दिक्कत है। सबसे पहले मैं देखना चाहता हूँ आपको कितने नंबर मिल सकते हैं। सबसे पहले बात किसकी करेंगे? रॉ मटेरियल नहीं करना कैसे ये बताओ। Six lakh seventy five thousand one by twelve कितना? सिक्सटी सिक्स सिक्स ठीक। डब्ल्यू आई पी है क्या? डब्ल्यू आई पी नहीं सर, इसका भी नंबर मिलेगा, इसका कोई नंबर नहीं, हर, हर एक चीज का नंबर मिलेगा। तीसरा फिनिश गुड्स, मान लो मैं आपका स्टूडेंट हूँ, मुझे पूरा कैलकुलेशन करके बताओ फिनिश गुड्स का वैल्यूएशन करना है तो याद करो मैंने वो जीपी वाला उड़ा दिया था, मैंने कहा जीपी को भूल जाओ, सबको जोड़िए कि इस प्रोडक्ट को बनने में कितना खर्चा आ रहा है, ना।
इक्कीस लाख साठ हजार। सेलिंग तो नहीं जोड़ा ना सर, इतने समझदार हैं। इक्कीस लाख साठ हजार इंटू वन बाई। चलो सर एक एक नंबर हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। कितना आ गया? एक लाख अस्सी हजार। कहीं लिखने लिख लेना इक्कीस साठ कहाँ आया, कहाँ से। अभी क्या आ गया? कितना है? कैसे एडमिनिस्ट्रेशन भी ले लेंगे। ये जो मटेरियल लगा है वो इस सेल्स के लिए लगा कि इस सेल्स के लिए? तो पूरा की पूरा इसको कैसे ले सकते हैं? लाख दस हजार इंटू थ्री बाई ट्वेल्व। पर हमको किससे करना? कैश कॉस्ट। तो ये जो भी लगा, मैं मानता हूं सबको जोड़ना ही तो है, सबको जोड़ लेंगे, पर जो भी लगा वो इसके लिए भी लगा, इसके लिए भी लगा। अब सवाल ये है कि इसके लिए मटेरियल कितना लगा, इसके लिए वेजेस कितना लगा, बस यही एक पॉइंट है, बाकी और कुछ नहीं है इसमें। करें वर्किंग नोट, आपसे नहीं बनेगा, आप कोशिश भी मत करना। तो बनाते वर्किंग नोट। वर्किंग मुझे क्या निकालना? Cost of sales, cost of sales. और उसमें ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है भाई, है ना। एक हो गया हमारा डोमेस्टिक सेल्स और एक कौन सा है? एक्सपोर्ट। और इधर क्या लिख देंगे? टोटल। तो बताओ सेल्स कितना है? अठारह लाख, आठ लाख दस हजार, टोटल छब्बीस लाख दस हजार। अब यार इसमें से कुछ तो माइनस करना पड़ेगा।
जीपी अब आया वो जीपी। इस इसी क्वेश्चन में मैंने बोला था एक क्वेश्चन के अलावा बाकी जगह जीपी यूज नहीं करना। बोलो कितना जीपी, जीपी दिया हुआ है, कितना परसेंट? बीस परसेंट मतलब तीन लाख साठ हजार, एक लाख। इसमें जीपी उतना नहीं है, इसमें तो ठीक है पर इसमें जीपी उतना नहीं है। इसमें जीपी कितना था? पर इसमें जीपी उतना नहीं है, जीपी के लिए कुछ बोला है, बोल रहा है selling price ten percent below the domestic price. GP ratio बताओ उसका। एक्सपोर्ट में जीपी रेशियो, जीपी रेशियो पता है, अब बचपन में छोटे छोटे बच्चे थे जीपी रेशियो निकालते थे। जीपी रेशियो, जीपी रेशियो बता दिया तो पार्टी। सुनो, सपोज सेलिंग प्राइस है सौ रुपए, ठीक, जीपी कितना है ट्वेंटी परसेंट, तो कॉस्ट कितना आता है अस्सी, तो कॉस्ट तो अस्सी रहेगा, कॉस्ट में थोड़ी चेंज होगा। आप एक्सपोर्ट करो चाहे घर में बेचो, सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, तो जीपी तो दस रुपये आएगा। बताओ GP ratio, GP divided by selling price into hundred, यही तो होता है। इलेवन पॉइंट वन वन। दो समस्या है इसमें, एक तो फ्रैक्शन में आया तो शक होगा कि यार ऐसे कैसे हो सकता है, eleven point one one percent सही है। सर ये लिख ले कि हाँ बेटे लिख लो इलेवन पॉइंट वन वन परसेंट। और अगर हम टोटल अप्रोच से कर रहे होते तो इसको तो आपने उड़ा दिया था ऐसे, कोई काम ही नहीं आता हूँ। हम्म, सेलिंग प्राइस कम हो रहा है, जितना भी जीपी कम हो रहा है ना उसका सेलिंग प्राइस पे इफेक्ट हो रहा है, इसलिए इतना ज्यादा कम हो। तो यहाँ कितना आ गया, तो ये आ गया सीओजीएस और।
कोई बात नहीं, अभी ब्रेक होगा। तो चौदह लाख चालीस हजार और सात लाख बीस हजार, क्या इसमें सारे खर्चे आ चुके हैं? सारे। सेलिंग भी, सेलिंग उसके बाद आता है, तो इसमें क्या ऐड कर देंगे? सेलिंग, बस सेलिंग एक्सपेंस ऐड कर दो और काम खत्म। सर ये क्वेश्चन तो लास्ट में एग्जाम से एक दिन पहले देखकर जाना पड़ेगा। कितना? एक लाख किधर टोटल है क्या? ओहो, और आप ना जाने कितने एक्सपर्ट हो, अब आपके, आपका ये कहना है कि डिपार्टमेंट है नहीं है, पर कुछ तो नॉलेज होगा। एक लाख बारह हजार पाँच सौ को बांटना पड़ेगा किस रेशो में? सेल्स के रेशो। देखा, ऐसा नहीं है कि देर से आने के बाद सेल्स के रेशो में कितना आ रहा है जरा बताओ, फिर फ्रैक्शन आएगा। Seven seven five eight six three four one. कैसे बैठा मालूम ना? एक बारह पाँच सौ इंटू अठारह लाख डिवाइडेड बाई छब्बीस दस। लेकिन अगर आप ऐसे बांट रहे हो, इसको टोटल करो कितना आ रहा है? इक्कीस लाख साठ। एक बारह पाँच सौ इंटू चौदह लाख चालीस हजार इंटू डिवाइडेड बाई इक्कीस लाख साठ हजार कितना आ रहा है? यही आएगा? नहीं आएगा। एक लाख बारह हजार पाँच सौ इंटू चौदह लाख चालीस हजार nine three seven five zero. सुनो सुनो, मैं बता रहा हूँ कि क्या होने वाला है। Nine three seven five zero, फिर से एक लाख बारह हजार पाँच सौ सेवेंटी फाइव थाउजेंड। सुना सुना सुना, यहाँ तक लिख लिया है। अब सवाल है जब इससे बांट रहे हैं तो आ रहा है seven seven five eight six, जब इससे बांट रहे हैं तो आ रहा है सेवेंटी फाइव। कौन सा ज्यादा सही लग रहा है? ये म-, मेरा भी मन किया था ऐसे होना चाहिए, मन से कुछ नहीं होता, सेल्स रेशो में बटता है भाई। ठीक है, सेल्स रेशो में ही बटेगा। मुझे भी ऐसा, मैंने भी ऐसे ही किया, फिर बाद में देखा हाँ भाई सेल्स रेशो में बटना, सॉलिड आंसर मैच करवाया, तो देखा इंस्टीट्यूट क्या खेल खेलते हैं आप लोग। चलो टोटल मारे, ये आ गया टोटल कॉस्ट या cost of sales one five five eighty six.
Seven five four nine one. बस यही था इस क्वेश्चन में, बस इसको उठा के करते उधर। हाँ जी, ये कॉस्ट ऑफ सेल्स आ गया। अब इससे हम डेटर्स निकालेंगे, इससे डेटर्स one five one seven five eight six. सबसे पहले डोमेस्टिक सेल्स की बात कर लेते हैं। One five one seven five eight six, period कितना है इसका? One by twelve. One two four one two six.
सही सही।
मैं अपने बच्चों को कभी डांट के बात नहीं करता, मैंने एक बार बोला मैं स्टूडेंट हूँ तो आप सीरियसली ले लिए। डोमेस्टिक आगे क्या क्या एक्सपर्ट, रुक जाओ देख लो एक बार। Seven five four nine one four, seven five four nine one four into three by twelve, okay. One double eight eight या नाइन चल जाए। चलो कैश लिखे, कैश कितना? दो लाख, दो लाख पचास हजार माइनस सेवेंटी फाइव थाउजेंड तो ऑलरेडी हमारा लिमिट है ही, एक लाख पचहत्तर। एक और है ना सेलिंग एक्सपेंसेस एडवांस, मतलब यार एक लाख बारह हजार पाँच सौ वन बाई फोर कितना? Two eight one two five, और कुछ नहीं है, टोटल मार लेते सेवन फाइव फाइव सेवन।
करंट लाइबिलिटी देख ले एक बार। करंट लाइबिलिटी में तो ज़्यादा दिक्कत होगा। सबसे पहले क्रेडिटर्स की बात करें, चलो रिवीजन हो गया कम से कम। क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स मतलब छः पचहत्तर, टू बाई ट्वेल्व, एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ। चला वेजेस आउटस्टैंडिंग सीधा बोल देना twenty two five hundred. Advance tax, ये इनकम टैक्स पेबल है, एक किस्त बाकी है उसकी। क्वार्टरली एड था ना ये, इंटू वन बाई फोर। और बस इतना वेजेस है कि और भी बहुत सारी चीज़। हाँ ये सब लेना है ना यार। अच्छा वन मंथ का है तो एक साथ निकाल दिया ना। Seven eight seven five zero total two five five zero five zero one eight two zero. अभी ये तो बुक ही बताए। Four nine eight eight two zero. अच्छा वो मिलाकर बता रहे हो ना। अच्छा ये ये आ, ये आंसर आ रहा है मैं four nine eight eight two zero, ठीक है। और इसमें दस परसेंट मार्जिन ऐड करोगे five four eight seven zero two, two five five seven five.
ठीक है, एक ब्रेक ले लेते हैं, फिर उसके बाद स्टार्ट करेंगे फंड फ्लो स्टेटमेंट। चलो तो स्टार्ट कर रहे हैं। एक क्वेश्चन फंड फ्लो स्टेटमेंट के क्वेश्चन आते हैं। फंड फ्लो स्टेटमेंट आपने पहले पढ़ा नहीं है ना, तो बीकॉम में पढ़ा है। एक फॉर्मेट बना लो, बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ाऊँगा। फंड फ्लो स्टेटमेंट पंद्रह दिन की क्लास होती है, अकेला एक ऐसा टॉपिक। जैसे कैश फ्लो में भी तो कम से कम तीन चार क्लासेस तो लगी ही होगी। हाँ तो <laughs> फिर तो बोलो ही मत, फंड फ्लो स्टेट, और हम ये दस मिनट में निपटाने वाले हैं, ठीक है। अब कहते हैं sources of fund. Sources of fund का मतलब <clears throat> पैसा कहाँ से आया, एक हेडिंग ये आती है। दूसरा होता है एप्लीकेशन ऑफ फंड, पैसों को कहाँ यूज कर रहा है। आ, तीन एक्टिविटी होती है, operating, investing, finance. Dividend received कौन सी एक्टिविटी?
Investing.
Interest paid,
Financing.
ये सब आता है हमको। और ऑपरेटिंग एक्टिविटी में क्या आता है जो दोनों जगह नहीं है, है ना, मतलब बिजनेस से रिलेटेड जो भी है। तो पैसा जहाँ से आता है, सबसे पहले बिजनेस से रिलेटेड या ऑपरेटिंग एक्टिविटी बोलूँगा, और ऑपरेटिंग एक्टिविटी आपको आता है निकालना, तो उसको हम लोग यहाँ फंड फ्लो में बोलते हैं कैश फ्रॉम ऑपरेशन। जब ऑपरेटिंग एक्टिविटी आप बनाते हो, पता नहीं यार, ऊपर डिविडेंड प्लस करते हो, प्रपोज डिविडेंड प्लस करते हो, ये सब कुछ provision for taxation plus plus करते हो, और फिर उसी में एक छोटी सी हेडिंग देते हो change in working capital.
Working capital.
हाँ, तो चेंज इन वर्किंग कैपिटल अगर इंक्रीज हो रहा है वर्किंग कैपिटल, वर्किंग कैपिटल बोल रहा हूँ मैं, एसेट माइनस लायबिलिटी इंक्रीज हो रहा है, इसका मतलब माइनस होगा इतना, क्योंकि यार पैसा जा रहा होगा। अगर वर्किंग कैपिटल इंक्रीज हो गया तो आपका पैसा लग गया है वर्किंग कैपिटल में, तो वो एप्लीकेशन में आ जाएगा। अगर डिक्रीज हो रहा है तो सोर्सेस में आ जाएगा कि पैसा आया कहाँ से। डिक्रीज इंक्रीज समझ में आ रहा है ना? अगर यहाँ आया तो और एक पैसा, मतलब सर ऑपरेटिंग एक्टिविटी ऊपर तक ही बनाना है और वर्किंग कैपिटल को अलग से लिखना है कि यस सर क्वेश्चन के साथ होगा ना? हाँ, जब होगा तो मैं आपको वो decrease in working capital. Working capital मतलब करंट एसेट ज्यादा और करंट एसेट सोच के बताना, करंट एसेट पहले था 1500, अभी है 1600। करंट एसेट्स पहले था 1500, अभी है 1600। तो सर 100 लाख का हमने या 100 रुपए का हमने क्या खरीदा होगा? करंट एसेट खरीदा होगा, तो मतलब पैसा गया। इसके अलावा और पैसे कहाँ से आ सकते हैं? आपने इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग बताया था, एक आध एग्जांपल बोल दो इन्वेस्टिंग पर सोर्सेस, सोर्सेस के लिए पैसा आने का।
Sale of fixed asset, वो तो operation.
Sale of fix asset, sale of fix assets, fix assets को बेचने से पैसा आया। और भी बहुत कुछ हो सकता है, मैं कहानी बिल्कुल नहीं लिखवाना, इसका करना है टोटल। और दूसरा क्या आएगा? एप्लीकेशन ऑफ फंड। बहुत सारे लोग बोलेंगे ये क्या बेकार चीज़ें पढ़ा रहे हैं सर, हट गया है ये वो। प्लीज़ मुझे मालूम है कि क्या है करके, मैंने भी तो कटवा दिया था, वापस आ गया हूँ इस पर। एप्लीकेशन ऑफ फंड, हाँ जी, मॉड्यूल में छुपा कर डालना है, करना पड़ेगा। आ गया ना तो बंद। <laughs> एप्लीकेशन ऑफ फंड, पैसा कहाँ से आएगा? ये इन डिक्रीज है तो इंक्रीज, इंक्रीज में पैसा और लगेगा, एप्लीकेशन इंक्रीज। सर दोनों एक साथ होगा कि कुछ भी बात नहीं करोगे? दोनों में से कोई एक हो गया तो इंक्रीज हो गया तो डिक्रीज हो गया। और क्या आ सकता sir? Purchase of fix asset, बस। और भी बहुत आएगा, मैं पूरा लिस्ट। क्या ये टोटल <laughs> क्वेश्चन में नहीं, आ, दोनों का बराबर आएगा टोटल, that's it, खत्म। ये था फंड फ्लो। क्यों बनाते, क्या बनाते, कुछ नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, वो सब बाद में देख, है ही नहीं हमारे से। ये क्वेश्चन करे, क्वेश्चन नंबर 95 हमारी मॉड्यूल का क्वेश्चन है, करना पड़ेगा। जो कट काटा था ना उसको काट दो। <laughs> पहला वाला जो है उसमें आप एक्सपर्ट हो, कैश बजट। दूसरे वाले में मैं आपकी हेल्प करूँगा, सोर्सेस एंड यूजेस या एप्लीकेशन ऑफ फंड बनाना, मतलब फंड फ्लो स्टेट थ्री मंथ और वर्किंग कैपिटल। और ये कब का दे रखा है आपको? फर्स्ट जनवरी। कैश कितना है? Five forty five. Short term investment है थ्री हंड्रेड, डेटर से स्टॉक है, ट्रेड क्रेडिटर से, अदर क्रेडिटर से, डिविडेंड पेएबल है, टैक्स ड्यू है एंड प्लांट है। और बजटेड प्रॉफिट स्टेटमेंट दे रखा है रुपीज इन थाउजेंड में, हम रुपीज इन थाउजेंड में ही करेंगे। Twenty one hundred cost of sales है, जीपी दे रखा है, एडमिनिस्ट्रेशन और नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स दे, और ये मंथ के एंड की कुछ इन्फॉर्मेशन भी दिया हुआ, हर मंथ के एंड की। दिमाग यहाँ चलाना है, यहीं से पता लगेगा सब कुछ। हमें क्या बनाना, कैश बजट। कैश बजट पता है ना कैसे होता था, ओपनिंग, रिसिप्ट और पेमेंट। अब, अब यहाँ देखो एक ये बनेगा कुछ अलग तरीके से। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट कितने का है? तीन सौ। पर यहाँ मंथ के एंड में कितना हुआ? कुछ तो हुआ है, कुछ तो हुआ है। इन्वेस्ट किया, ऐसा गया, मतलब पेमेंट साइड आएगा, इधर तो उड़ गया, बेच दिया, रिसिप्ट साइड आ जाएगा। कौन से मंथ में? तीन महीने का बनाना है मुझको, तो पहले मैं आपको दिमाग चलाना, सर चार सौ का खरीदा, सात सौ का बेच दिया, दो सौ का खरीदा, यही सब दिमाग चलाना पड़ेगा। चलो आगे, डेटर्स, अब दिमाग चलाना। पच्चीस सत्तर था ओपनिंग डेटर्स, और सेल्स पूरा क्रेडिट पे होता है तो ये क्रेडिट सेल्स दिया है। सर ओपनिंग डेटर्स था और क्रेडिट सेल्स है, पर क्लोजिंग डेटर्स तो इतने का बचा है, मतलब पेमेंट मिला होगा। Collection from debtors single entry भी नहीं किया होगा। तो लगाओ आप, कुछ है नहीं दिमाग चलाते। पहले कितना डेटर्स था? पहले पच्चीस सौ सत्तर, ये पैसे देना था, अ, ले मिलना बाकी था। और, और सेल्स के इक्कीस से कौन इतना मिलना और बाकी था, मतलब टोटल दोनों को जोड़ो फोर सिक्स सेवन जीरो। पर अभी छब्बीस सौ बाकी रह गया सिर्फ, बाकी तो मिल गया होगा। दो हजार सत्तर कलेक्शन फ्रॉम डेटर। ऐसा में ऐसा कहीं कोई, कोई चैप्टर में बनाया होगा। एनपीओ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन था, ये कहीं ना कहीं तो बनाया होगा प्लीज। ठीक, परेशान मत करो। हाँ अभी बनाए ना, हाँ कैश फ्लो में तो बनता है यार, डायरेक्ट मेथड में तो पक्का पक्का है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट मेथड होता है कैश पे, डायरेक्ट मेथड में तो लगता ही लगता है। ठीक है सर, डेटर से पता, स्टॉक का भी पता लगा लोगे, trade creditors, other creditors, dividend payable, जरा देखता हूँ डिविडेंड, डिविडेंड का देखूँ, पहले डिविडेंड कितना था? 485, अभी भी कितना? 480, पर यहाँ तो खत्म, पे कर दिया होगा।
यहाँ उसने पे कर दिया।
मतलब सर ये 20% और 80% वाला चक्कर नहीं है, सीधा सीधा आपको टैक्स ड्यू पहले कितना था? 320, अभी कितना है? मतलब कुछ हुआ है क्या? प्लांट का बताना, प्लांट पहले कितने का था? स्पीड से कहाँ पढ़ दे, मुझे दिख नहीं रहा प्लांट। 800, ठीक है। प्लांट कितना है? डेप्रिसिएशन को उड़ा दो, नहीं तो आपका दिमाग चल जाएगा। अगर यहाँ 700 हुआ तो बोलोगे डेप्रिसिएशन लगा, तो बोले 800 था, 800 कितना परचेस किया? इधर 800 का परचेस किया। चलो तो फिर बनाते हैं कैश बजट। डेप्रिसिएशन को बोले इग्नोर कर दीजिए। एक्चुअली ना, अगर, अगर ये 700 होता, अच्छा ये वाला, इसका ये सीन है, खर्चे हो गए ना यार, ये खर्चे,
कैश फ्लो
हाँ वो उसमें तो जाएगा ही। कैश बजट की बात करो, बोले 315 है खर्चा, खर्चा तो पेमेंट में हम दिखाते हैं, लेकिन वो आपसे बोल रहा है ये जो एक्सपेंडिचर है ना उसमें ये 60 भी जुड़ा हुआ है, तो 60 हटा के बताना पड़ेगा बस, और कुछ। चलो तो बनाए कैश बजट, 3 महीने का बनाना है, रुपीज इन थाउजेंड में बना रहे हैं हम लोग। कौन कौन सा मंथ है?
Jan Feb March opening 545 plus collection from debtors. Working बनाएँगे भाई, डायरेक्ट लिख रहा हूँ मैं, मैं, मैं बना देता हूँ, बना देता हूँ, कोई शक ही नहीं कर, पर एक दो नंबर से हमको क्या <laughs> कुछ नहीं, कोई अकाउंट अकाउंट नहीं बना रहा हूँ, यहीं यहीं के यहीं निपटा दूँगा सर। कौन कौन सा बनता है? कैसे किया था? Opening debtors plus minus closing debtor, चल जाएगा। ओपनिंग डेटर्स कितना था? तो सत्तर प्लस सेल्स कितना? दूसरा भी बोल दो, फेब मार्च अठारह सौ, अठारह सौ माइनस क्या करोगे? क्लोजिंग डेटर्स छब्बीस सौ। यहाँ अच्छा ये फाइव, अच्छा वन ओके, ये वाला बता दो भाई, ऐसे ही करते, प्यार से करते ज़्यादा। Two zero seven zero, two zero seven zero यहाँ आ जाएगा। क्लोजिंग बोलो पच्चीस सौ, one three seven zero, one three seven zero, सात सौ बीस, ठीक है, टू थ्री, तो बस ज़्यादा ज़्यादा आसान।
seven
यहाँ कितना आ गया? Two zero और कुछ था हमने देखा था यहाँ जब कर रहे थे तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट तीन सौ था। वन बाई वन करते हैं ना यार, ये वाला कैश तो हो गया, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट का देख लेते हैं। यहाँ था तीन सौ, भगवान, ये है सात सौ, तो बोलो परचेस है तो इधर तो नहीं आएगा, पर ये वाला आएगा, sale of investment plus sale of कितने का, एक हजार का। क्या एक हजार का क्यों आएगा? नहीं एक्चुअली बेटे ये देखो ना, ये पहले से कितना था तीन सौ, ये क्यूमुलेटिव है, जुड़ के आया है वो सब। आगे चले, और कुछ था क्या? डेटर्स का तो हो गया है, स्टॉक का तो यहाँ नहीं आता, वो तो पेमेंट में ही आएगा। क्रेडिटर्स का भी पेमेंट में देखेंगे। अदर क्रेडिटर्स, अदर क्रेडिटर्स में एक बार चेक कर लो, इन दोनों का तो बाद में करेंगे सर, वो तो पेमेंट में आएगा ना। Creditors, dividend payable four eighty five payable है, पेमेंट में ही आएगा। टैक्स ड्यू ये भी पेमेंट में। प्लांट का देखो, प्लांट का चलो प्लांट पचास, टू सिक्स फाइव हो जाता है, हो जाता है। अभी क्या करना है, पेमेंट टू क्रेडिटर्स लिख दूं क्या? वर्किंग नोट आप बनाना पसंद करोगे? लिखोगे पेमेंट टू क्रेडिट।
Jan Feb March. हम्म बोलो। ओपनिंग क्रेडिटर्स कितने थे? Creditors creditors two double one zero, बिल्कुल दिमाग चलाना, टू डबल वन जीरो। अच्छा परचेज भी तो किया है, बोलो परचेज कितने का किया? परचेज कितने का किया? गुड,
सॉरी वो डेट करना।
तो ओपनिंग स्टॉक है। हम्म नहीं, अदर क्रेडिटर नहीं, अदर क्रेडिटर अलग चीज। सुनो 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 सुनो, एक स्टॉक अकाउंट का भी बनाया है क्या? स्टॉक अकाउंट इधर लिखेंगे टू बी डी, या आप ट्रेडिंग अकाउंट मान लो। बी डी ओपनिंग स्टॉक कितना है? तेरह सौ। क्लोजिंग स्टॉक बारह सौ। क्या सी ओ जी एस मालूम है? सी ओ जी एस दिया है क्या? वन सिक्स थ्री फाइव ये मालूम है। ये तो इधर क्या जाएगा परचेस कितना? वन फाइव। तो अगर देखा जाए परचेस कैसे निकलेगा? Closing stock plus C O G S minus opening stock, तो क्या निकलेगा? परचेस। अब परचेस में जोड़ देंगे क्या? ओपनिंग क्रेडिटर्स, माइनस क्या करेंगे? क्लोजिंग क्रेडिटर्स, तो फिर निकलेगा पेमेंट। अब देखो अदर क्रेडिटर का क्या आपका बैलेंस शीट में अलग से इंफॉर्मेशन है, वो जो लास्ट का दिया है। हाँ तो सिर्फ ट्रेड क्रेडिटर लेना है। आओ आओ करेगा। सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा? परचेस। तो क्या फॉर्मूला बनाया था? क्लोजिंग स्टॉक COGS।
Plus C O G S.
पहली बात कि मुझे ये याद नहीं रहता तो मैं ट्रेडिंग अकाउंट अपने सामने रखता हूँ। इधर क्लोजिंग स्टॉक लिखते, इधर सेल्स, सेल्स का मतलब सीओजीएस, इधर से ओपनिंग निकलता तो परचेस आ जाएगा।
क्रेडिटर्स के लिए परचेस एक बार देखो, यहाँ परचेस निकले ना, इसमें अब, अब हम लोग जोड़ देंगे क्या, ओपनिंग माइनस क्लोजिंग, तो फिर अपना एक ही स्टेटमेंट में हम सब कुछ निपटा। पर सबसे पहले परचेस निकालने के लिए क्या लिखना पड़ेगा, क्लोजिंग स्टॉक, मतलब, अ, इस तरफ का बारह सौ, ग्यारह सौ, क्लोजिंग स्टॉक है ना भाई, मैं मिटाऊँगा नहीं अब। परचेस ये कौन मिटाना ही पड़ेगा। यो जी one six three five, one four zero five, one double three zero, minus करोगे ओपनिंग तेरह सौ, ठीक, कितना या नीचे परचेस वन फाइव थ्री फाइव इधर का, मतलब ये बारह सौ आ जाएगा ना, और ये ग्यारह सौ आ जाएगा। One three zero five, one two, ये क्या आ गया परचेस, प्लस इसमें क्या करोगे ओपनिंग, ओपनिंग क्रेडिटर्स। अब क्रेडिटर्स बताना, two double one zero minus क्या करोगे क्लोजिंग क्रेडिटर्स कितना, दो हज़ार उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ, वन सिक्स फोर फाइव, यहाँ कितना आएगा दो हज़ार, और यहाँ कितना जाएगा उन्नीस पचास, और वन कौन सा वाला आ गया? <laughs> लिखते कहाँ लिखना बताओ जल्दी जल्दी से इस क्वेश्चन को खत्म करके। One six four five one, ठीक है, वन टू, हाँ आगे चले। अभी क्या था, एक बार इधर से देख ले क्या स्टॉक क्यों है एक, ये तो इसी में एडजस्ट हो गए। स्टॉक हो गया हमारा, डेटर्स हो गया हमारा, ट्रेड क्रेडिटर्स हो गया। अदर क्रेडिटर में कोई चेंज हुआ है कि नहीं? नहीं, ये भी हो चुका है। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट में कुछ चक्कर था शायद, नहीं। परचेस कौन से मंथ में था? परचेस ऑफ इन्वेस्टमेंट यहाँ कितने का परचेस था? चार सौ, और यहाँ दो सौ। परचेस किसका था? प्लांट का, आठ सौ। और कुछ है? डिविडेंड, बोलो डिविडेंड कितना, कब ऐड हो रहा है? फोर एटी फाइव। और टैक्स वैक्स और कुछ नहीं, बस ख़त्म करो भाई इसको, बहुत हो गया क्लास का। टोटल मारते अब। कल रेशो होने वाला हंड्रेड परसेंट। टू जीरो, ठीक है, two zero four zero, two six, सबका टू सिक्स फोर जीरो आ रहा है क्या?
टू जीरो फोर जीरो की जगह
Six four.
Two six four zero ये वाला
छब्बीस सौ चालीस और चालीस।
चौदह सौ अस्सी, ठीक है, फोर।
बोलो।
फाइव सेवन जीरो ऊपर आ जाएगा five seven zero
Four
two six four zero zero zero. Please थोड़ा सा देख नहीं सकते। कैश नेगेटिव आ गया
लास्ट वाला।
भाई, कुछ गड़बड़ की हो, मैं नहीं जानता कि क्या गड़बड़ की हो। गलती ये हुई है, ये 2070 ये कलेक्शन है, और जब मैंने कलेक्शन यहाँ लिखा तो किसी ने मुझे बोला नहीं, जबकि मुझे ये वाला 2600 लिखना था। बस इतनी सी गलती हो गई,
फाइव थर्टी
इसलिए मैं अकाउंट बनाने में ज़्यादा विश्वास रखता हूँ। फाइनल आंसर
क्लोजिंग फेब का।
फाइव का क्लोजिंग किस, किस चीज़ का फाइनल आंसर?
नौ सौ पचास।
मार्च का तो नाइन
अभी, अभी पहले, पहले वो तो पहले यहाँ लिख लो, मैं इसको ठीक कर लूँ। ये 1900 है और ये कौन सा है? 185। अच्छा ठीक है, 700 लिखा है, 50 लिखा है, ठीक है। 2615, 1645। एक्सपेंसेस तो भूल गए लिखना।
अरे
एक्सपेंसेस दिख रहा है आपको? यस, आपने तो पूछा था सर 60 का क्या करेंगे। हाँ बोले ये देखो, ये देखो, कब आपने बोला कहाँ? बोल, ये, ये, ये माइनस करना था ना यार, ये 60 माइनस करना था, इसमें भी 60, इसमें भी 60। जब करने का मन ना हो ना ऐसे ही होता है। 255, 210, 195। हम 7-8 लोग हैं, एक का भी ध्यान एक्सपेंसेस में नहीं गया। आपका गया था, आपने बोला नहीं आपको एक।
वन फाइव आ रहा पहले का।
आराम से करो सर।
एक्सपेंसेस को किधर करेंगे एडजस्ट यार?
मेरे पास भी तो।
आपके पास नहीं है।
पर नहीं।
मैं यहाँ एडजस्ट करूँगा। कितना कितना आ रहा है
तेईस सौ।
अरे यार।
अच्छा वो पचपन दो सौ दस।
एक्सपेंसेस? एक्सपेंस 255। ये अभी ये इसके बाद वाला नहीं होने वाला यूट्यूब में अपलोड, इससे ज्यादा क्या बेइज्जती होगी कि सब टीचर भी ऐसा, बच्चे भी ऐसे ही।
क्यों? एडजस्ट पहले का
एक बस ये इतना बार बता, इतना बता दो क्या है फंड फ्लो का जो हमारा टारगेट है ना, एक आइडिया हो जाए फंड फ्लो में कैसे होता है। ये कितना आ गया?
ट्वेंटी
ये फाइनल, फाइनल आंसर
तेईस सौ, तेईस सौ।
फाइनल
पर भी गलती है सर।
फाइनल आंसर तीन सौ पंद्रह।
तीन सौ पंद्रह।
मैं देख कर लिख लूँ यार।
तीन सौ पंद्रह।
तीन सौ पंद्रह, सिक्सटी फाइव और टू नाइन जीरो। ये टू सिक्स वन फाइव है,
तेईस।
इस, इसका तेईस सौ है भाई, तेईस सौ, और इसका है टू एट फाइव जीरो और इसका है वन सिक्स सेवन फाइव।
टू एट टू एट फाइव।
ठीक, तो यहाँ क्लोजिंग बैलेंस आ गया थ्री वन फाइव सिक्सटी फाइव। एक्सपेंसेस को
एक्सपेंस ऊपर लिख रही हूँ।
ये वाला टू सिक्स वन फाइव।
टू सिक्स वन फाइव। टू नाइन वन। पाँच सौ सत्तर चेंज।
सत्रह सौ
हाँ। पंद्रह आएगा।
कोई कुछ बोल रहा, कोई कुछ।
सर हम पूरा काट रहे हैं।
फंड तो
हटा दो। सर कल एसी कैश फ्लो ये हालत है हमारी।
Not
नहीं ये तो पता नहीं ये कैसे भूल गए, आपने तो याद दिलाया था, आप कैसे भूल सकते। तो सुनो, आ, एक काम है, नहीं ये ऐसे नहीं बनेगा क्योंकि फंड फ्लो स्टेटमेंट में मुझे तो पूरा करंट एसेट चाहिए, करंट लायबिलिटी चाहिए, ये सब कुछ चाहिए, तो ऐसे हवा में तो बन ही नहीं सकता। एक काम है, कैश बजट तो बना सकते हो आप वापस, जिन्होंने नहीं बनाया है वो प्रॉपर वे में कैश बजट बना के लाए। फाइनल आंसर ये तीन सौ पंद्रह पैंसठ दो सौ नब्बे। कल पहले नंबर पे रेशियो होगा।
कहाँ जाए?
पीछे ही रहने अभी अभी कुछ तो करा दो सर।
हाँ एक पेज छोड़ देना मुझे, एक पेज मतलब मैं बता रहा हूँ। हाँ जी मैम,
टाइम लगेगा। नहीं फंड
फंड फ्लो स्टेटमेंट को पाँच मिनट
बना लेते
बना लेते हैं।
बना ले,
हाँ।
चलो बना ही लेते हैं।
देखोगे fund flow statement, sources of fund, cash from operation, profit बताइए। तीन, अ, उससे नहीं, वो प्रॉफिट नहीं, इस बार मैं गलती नहीं करूँगा। बुक देखिए और बुक में नेट प्रॉफिट लिखा होगा तीनों महीने का, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स 150, 125 और डेप्रिसिएशन 60 यहाँ ऐड कर दे, 60 60 60 डेप्रिसिएशन ऐड होता है, आप भी जानते, ठीक है। देखते हुए चलो भाई, कोई हाँ कोई भरोसा नहीं, मैं अपने सामने सॉल्यूशन रखता हूँ ना तो मेरा दिल खुश।
पाँच सौ सत्तर।
कितना आ गया?
पाँच सौ सत्तर।
कैसे विश्वास करूँ, एक बार देख लेता हूँ भाई, पक्का।
डबल चेक।
चलो पाँच सौ, पाँच सौ सत्तर सही है, ठीक है। अब देखो कि हमारा कैश फ्लो में पैसा कहाँ से आया है। ये वाला, ये वाला क्वेश्चन है क्या? हाँ, कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स तो हमारा वर्किंग कैपिटल में चला जाता है, उसको भूल जाओ। सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट,
टेस्टिंग
इन्वेस्टिंग में मतलब पैसा आया कि गया?
आया।
आया तो लिखोगे कितना। अब यार ये इन्वेस्टमेंट शॉर्ट टर्म है कि लॉन्ग टर्म? शॉर्ट टर्म है तो वर्किंग कैपिटल में है, ठीक है, तो इसको भूल जाओ। सेल ऑफ प्लांट, ये तो कोई शक नहीं, ये तो आएगा ही है, तो लिखोगे सेल ऑफ प्लांट। ये कितना आया था? 500, इसे कितना आ गया? 50। अब ये देखना हमको कि वर्किंग कैपिटल इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है, इसके लिए एक वर्किंग नोट बनता है। देखोगे वर्किंग नोट, Schedule of change in working capital, ये क्या सर बीकॉम फाइनल में है? हाँ जी, एक क्वेश्चन आता ही। Schedule of change in working, हाँ फंड फ्लो स्टेटमेंट है, एक क्वेश्चन आता ही आता। Schedule of change in working capital, बस आपको करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटी लिख। पिछले साल का बिगिनिंग में कितना था? बिगिनिंग में 2022, दिसंबर 2022 था ना यार, और तीन महीने बाद मार्च, मार्च 2022 है ना। सिर्फ शुरू का और लास्ट का देखना है। सबसे पहले करंट एसेट लिखें, बस देख देख के बताते जाओ। Current short term investment, short term investment यहाँ था 300 और सीधा लास्ट का बताना 700, ठीक। हाँ हाँ सीधा सीधा मार्च का बताना, मार्च। तीन सौ और दो सौ ठीक है। आगे बोलो। डेटर्स स्टॉक बहुत सारा होगा। डेटर्स कितना था? 2570। हाँ यार अब सही बोल रहे, अब सही बोल रहे, अब फ्लो बनाया ठीक। स्टॉक 1300, हजार के अलावा कैश मैं जानता था भूल जाओगे, 545। कैश बजट बनाया ना भाई, उसमें लास्ट वाला कैश बता दो। 65,
दस।
दो सौ नब्बे।
कैश नौ सौ।
सर दो सौ नब्बे।
ओ
सिक्सटी फाइव कहाँ से देखा?
सेकेंड ईयर का।
बस जोड़ दो भाई, तो ये आगे कर।
फोर सेवन वन फाइव।
4715, सर एक बार मैच करो इसको। Four seven one five three eight four zero सही है। टॉपिक बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, मालूम है फंड फ्लो, हम उसको मुश्किल बना रहे हैं। करंट लाइबिलिटीज, करंट लाइबिलिटी में भाई सबसे पहले क्रेडिटर्स बोल दो, टू वन वन जीरो,
आ रहा है उन्नीस सौ।
उन्नीस सौ, अदर क्रेडिटर्स बिल्कुल दो सौ, तो नहीं लिखे तो भी चलेगा, चल जाता, पर चलो पूरा ही लिख लेते जो दिया। और कुछ है? डिविडेंड पेबल, डिविडेंड वैसे यहाँ नहीं आता वर्किंग कैपिटल। टैक्स, टैक्स, टैक्स कुछ लोग लेते हैं, यहाँ लेते हैं फंड फ्लो। हाँ तीन सौ बीस, तीन सौ बीस नहीं, बस two six three zero two four. तो वर्किंग कैपिटल निकालो, net working capital, current asset minus current liabilities, two zero eight five one four, ये तो डिक्रीज हो रही है, है ना? पहले था टू जीरो एट फाइव, अभी कितना बचा वर्किंग का? वन फोर, तो डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल निकालो सीधा, सिक्स सिक्स फाइव। मतलब यार ये सोर्सेस में तो नहीं आएगा, कहाँ आएगा? यूजेस में या एप्लीकेशन में। इसको तो टोटल ही मार दो। हाँ छः सौ बीस। पैसा आ रहा है क्या? अब फॉर्मेट नहीं है अभी, अभी कितना था? टू जीरो एट फाइव, अभी ये चौबीस, चौदह सौ बीस क्या हुआ होगा? पैसा आया कि पैसा गया? गया। पहले था टू जीरो एट फाइव, मान लो स्टॉक मेन उसका होता, कैश का तो स्टॉक पहले कितना था? टू जीरो एट फाइव, अभी कितना बचा? वन फोर टू जीरो। क्या हुआ होगा स्टॉक? सोच के देखो स्टॉक का क्या हुआ। स्टॉक छोड़ो, डेटर्स छोड़ दो, डेटर्स पहले था टू जीरो एट फाइव, अभी वन फोर टू जीरो। पैसा आया कि पैसा गया? हाँ बोलो ना भाई, करंट एसेट आपने, आपने ये अगर आप स्टॉक भी मान लो या आप डेटर्स भी मान लो, आप कुछ भी मानो, बोलो पैसा आया कि पैसा गया? आया, आया तो कहाँ आना चाहिए?
हाँ उसी में तो लिख रहा हूँ। पैसा आया, decrease in Working Capital, thank you. कितना? 665। हाँ सही हो गया यार, कॉन्सेप्ट तो यही होता है। 1285, पता नहीं मैं तो देखा वही किया होगा। हाँ 1285 सही है। चले आगे, एप्लीकेशन या यूजेस ऑफ फंड। बोलो पैसा कहाँ कहाँ गया था, परचेस किया था क्या प्लांट? प्लांट परचेस कितने का? तो 400 प्लस 200 कर दूं, 600।
आठ सौ का परचेज
इन्वेस्टमेंट कितना? 600। तो प्लांट लिख, तो प्लांट लिख दो, प्लांट, प्लांट, प्लांट कितना?
प्लांट
800। और कुछ नहीं है कि यार 85 का, 85 का डिफरेंस आ रहा है। हाँ, डिविडेंड आएगा ना, फाइनेंसिंग एक्टिविटी कोई बोल रहा था सर आप वो तो लिखवाए नहीं। डिविडेंड पेड कितना? 480। अब ये ज़्यादा हो गया क्या?
सर ये छह सौ आप क्यों
बस हो गया, ये खत्म हो गया, खत्म हो गया।
चार सौ आएगा वहाँ।
हाँ, वो उधर ले लिए ना यार Working Capital में।
का मन नहीं था।
हो गया भाई, बहुत हो गया।
गलत।
नहीं यार, ये तो फंड फ्लो का डलना भी नहीं था वैसे। नहीं ये नहीं जाती।